आम तोर पर लोगों ने एक नहीं, दो नहीं, करीब तीन तरह के कांजी बड़े खाए होंगे, लेकिन बीकानेर में चपन तरह के कांजी बड़े मिलते हैं, हाँ आप सही सुन रहे हैं चपन तरह के कांजी बड़े, ये भी अलग-अलग वेराइटी के हैं, इन कांजी बड़ रहता है वे कांजी बड़ो में अपनी नई नी वेराइटी और अपनी चाप छोड़ता है इन कांजी बड़ो को खाने के लिए दर्मेंदर के पास देश-विदेश से लोग आते हैं दर्मेंदर की पैचान अब देश-विदेश में भी होने लगी है वह लिम्ब का बुक- रिकॉर्ड दारी भी है इसके अलावा उसकी दुकान में कई तरह की वेराइटी के कांजी बड़े मिलते हैं वे कांजी बड़ों में सबसे पहले गुलाब लहसुन अमचूर प्याज काली मिर्च लॉंग जलजीरा पान मेथी धनिया सौंफ जीरा सहित कई तरह की वेराइटी उसके यहां मिलती है वे बताता है कि इसको बनाने में करीब एक से दो दिन का समय लगता है साथ ही वे बनाता तो एक घंटे में भी हैं लेकिन इनको लोगों को एक से दो दिन के बाद देता है जिससे ये कांजी बड़े के स्वाद कुछ अलग आता है वे बताता है कि इन का पानी राई और हिंग डाल के तथा काला नमक डाल के बनाया जाता है जिससे उनके स्वाद भी दुगना पूजाता है कितने समय बन जाते है ये कान जी बडा और क्या-का चीजे है यूज़ करते हैं? इसका पाधी बनायाने में 3-4 दिन लगजयता है और 10 दिन दिन तक घथाए पापनी हिंग और इसको और नमक डेयाल जातकी है कैसे बनता है ये कान जी बड़ा? यह मोट किताल का बनता है, और मैं जगे जगे शवाप भी रगाता हूं, लोग में चाहूना करता है कि रपाशाब, आपने बोट बिल्या काम किया है।